हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel exam for you में। दोस्तों, आपने YouTube की सबसे शानदार वीडियो पर क्लिक कर दिया है। गाइज, आपका यूपीएसआई का 12 नवंबर का थर्ड शिफ्ट का एग्जाम समाप्त हो चुका है। थर्ड शिफ्ट में आपके जो भी क्वेश्चन पूछे गए हैं इस वीडियो में मैं आपको कवर कराऊंगा। गाइज, जैसा आपने सोचा था थर्ड शिफ्ट का काफ़ी ईजी पेपर आपका आया है। जो बच्चों ने अभी तक हमारे पास क्वेश्चन सेंड किए हैं इस वीडियो में मैं आपको कवर कराऊंगा। अगर आप चैनल पर नए हैं, पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो जल्दी से EXam 4U चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लेना, ताकि आपको यहाँ पर हर एक एग्जाम का हर एक शिफ्ट का एनालिसिस समय पर देखने को मिलता रहे। ऑल गवर्नमेंट एग्जाम की प्रिपरेशन आप guys exam for you channel पर कर सकते हैं। तो देख लेते हैं आपकी थर्ड शिफ्ट में क्या क्या क्वेश्चन पूछे गए हैं। एक क्वेश्चन था, सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों यानी पब्लिक सेक्टर बैंक की संख्या कितनी है? बारह है। नेशनल इनकम कौन सी एजेंसी निकालती है? केंद्रीय सांख्यिकी कार्यालय निकालता है नेशनल इनकम। नेक्स्ट था, वर्ष 2020 का गांधी शांति पुरस्कार किसे दिया गया? शेख मुजीबुर रहमान को दिया गया वर्ष 2020 का गांधी शांति पुरस्कार। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं गाइस, माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई कितनी है? आठ हज़ार आठ सौ उनचास मीटर यानी उनतीस जीरो इकतीस पॉइंट छः नौ फीट। नेक्स्ट था, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में कौन सी नदी बहती है? कलपोंग नदी बहती है अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में। नेक्स्ट था, निर्मला पुस्तक के लेखक कौन है? मुंशी प्रेमचंद है निर्मला पुस्तक के लेखक, और इसका प्रकाशन हुआ था उन्नीस सौ सत्ताईस में। राष्ट्रीय मतदाता दिवस कब मनाया जाता है? पच्चीस जनवरी को मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन था, लोहे को जंग से बचाने के लिए किसका लेप चढ़ाकर गैल्वेनाइज किया जाता है? जिंक की परत का लेप चढ़ाकर गैल्वेनाइज किया जाता है लोहे को। तत्व की परमाणु संख्या किसके बराबर होती है? प्रोटॉन के बराबर होती है। नेक्स्ट था, प्राकृतिक गैस का सर्वाधिक उत्पादक देश कौन सा है? संयुक्त राज्य अमेरिका है गाइस। नेक्स्ट था, चार मीनार कहाँ स्थित है? ये हैदराबाद में है। दांडी मार्च की शुरुआत कब हुई थी? बारह मार्च उन्नीस सौ तीस में। भारत में पहली बार इंटरनेट कब शुरू हुआ था? पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ पचानवे में। कंप्यूटर के पिता किसे बोला जाता है? चार्ल्स बेबेज को बोला जाता है। गाइज, अगर आपके लिए वीडियो हेल्पफुल हो रही है तो फटाफट से सभी लाइक कर दें, अपने सभी दोस्तों के पास शेयर भी कर दें, और अगर आप चैनल पर नए हैं, पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो जल्दी से EXam 4U चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को ऑन कर लेना, ताकि आपको यहाँ पर हर एक एग्जाम का हर एक शिफ्ट का एनालिसिस समय पर देखने को मिलता रहेगा। नीति आयोग के उपाध्यक्ष कौन है? राजीव कुमार है। स्थानीय स्वशासन का जन्म किस गवर्नर के समय में हुआ था? लॉर्ड रिपन के समय में हुआ था। रविन्द्रनाथ टैगोर ने नाइटहुड की उपाधि किस घटना के बाद त्याग दी थी? जलियांवाला बाग हत्याकांड के बाद जो है रविन्द्रनाथ टैगोर ने नाइटहुड की उपाधि त्याग दी थी। विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? पाँच जून को मनाया जाता है। नेक्स्ट था, जिला न्यायाधीश किसके अंदर कार्य करता है? हाई कोर्ट के अंदर। डेसिबल किसकी मापन इकाई है? ध्वनि की। एफ्रेडा किस जाति से संबंधित है? जिम्नोस्पर्म से। प्रकाश वर्ष किसका मात्रक है? दूरी का मात्रक है प्रकाश वर्ष। नेक्स्ट था, प्रथम लोकपाल बिल कब आया था? नाइनटीन सिक्सटी एट में। किसे महाभियोग द्वारा हटाया नहीं जा सकता? प्रधानमंत्री को जो है महाभियोग द्वारा नहीं हटाया जा सकता है। नेक्स्ट था, पेनिसिलियम क्या है? फफूंद यानी कवक होता है। एलपीजी की full form liquefied petroleum gas. Poona pact doctor Ambedkar और किसके बीच में हुआ था? महात्मा गांधी जी के बीच में हुआ था। महावीर का जन्म कहाँ हुआ था? वैशाली के कुंडलपुर, जिसे कुंडलग्राम भी बोला जाता है। दो हज़ार चौदह में भारत रत्न किसे मिला? अटल बिहारी वाजपेयी को दिया गया।
सचिन तेंदुलकर और मदन मोहन मालवीय को भी दिया गया था। Grand old man of India किसे के नाम से किसे जाना जाता है? दादा भाई नौरोजी को। एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना किसने की थी? विलियम जोन्स ने की थी। यूनेस्को का मुख्यालय कहाँ है? पेरिस फ्रांस में है। नेक्स्ट क्वेश्चन था गाइस, भारतीय संविधान में नीति निर्देशक तत्व किस देश से लिया गया है? ये आयरलैंड से लिया गया है। मौलिक अधिकार अमेरिका से, संशोधन की प्रक्रिया दक्षिण अफ्रीका से ली गई है। नेक्स्ट था डूरंड रेखा किन दो देशों के बीच सीमा निर्धारण करती है? पाकिस्तान तथा अफगानिस्तान के बीच में। मैकमोहन रेखा भारत तथा चीन, रेडक्लिफ रेखा भारत तथा पाकिस्तान के बीच में। फेसबुक के संस्थापक कौन है? मार्क जुकरबर्ग है। भारत के छियालीसवें मुख्य न्यायाधीश कौन थे? रंजन गोगोई थे। नेक्स्ट था भारत में कौन सा सक्रिय ज्वालामुखी है? बैरन द्वीप भारत में सक्रिय ज्वालामुखी है। नेक्स्ट क्वेश्चन था गाइस, अंतर्राष्ट्रीय वन्य जीव दिवस कब मनाया जाता है? तीन मार्च को मनाया जाता है, जिसका भी नेक्स्ट डे या नेक्स्ट शिफ्ट में एग्जाम होता है गाइस। इन क्वेश्चन को अच्छे से पढ़कर जाए, इंपॉर्टेंट डे वाले क्वेश्चन आपके यहीं से बनेंगे। नेक्स्ट था दो संख्याएं तीन और चार के अनुपात में है, उनका एलसीएम चौरासी है, तो बड़ी संख्या क्या है ये आपको बताना था। अगर आप तीन और चार का एलसीएम देखोगे बारह आएगा, बारह की वैल्यू हमें दे रखी है क्वेश्चन में चौरासी के बराबर, एक की वैल्यू आ जाएगी सात, बारह से भाग कर दोगे, बड़ा अनुपात चार है, चार की गुणा सात में करोगे तो बड़ी संख्या आ जाएगी आपकी अट्ठाईस, यानी ऑप्शन नंबर आपका बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। इस तरह से आपको क्वेश्चन सोल्व करना था। नेक्स्ट था गाइज, किसी ग्रह की सतह पर जी का मान किस पर निर्भर करता है? ग्रह के द्रव्यमान व त्रिज्या दोनों पर, ऑप्शन सी राइट आंसर था। रेखीय प्रसार गुणांक का मात्रक क्या है? डिग्री सेंटीग्रेड इनवर्स, यानी ऑप्शन नंबर आपका सी राइट आंसर था। तो गाइज ये थे आपके यूपीएसआई का जो पेपर कराया गया बारह नवंबर का थर्ड शिफ्ट का, उससे रिलेटेड हमारे पास आपके जो भी क्वेश्चन आए हैं मैंने इस वीडियो में आपको कवर कराया। वीडियो हेल्पफुल हुई है तो फटाफट से लाइक कर दें, अपने सभी दोस्तों के पास शेयर कर दें, और अगर आप चैनल पर नए हैं, पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो जल्दी से EXam 4U channel को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लेना, ताकि आपको यहाँ पर हर एक एग्जाम का हर एक शिफ्ट का एनालिसिस समय पर देखने को मिलता रहेगा। तो दोस्तों इस वीडियो में इतने, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।